नमस्कार दोस्तों, खंड शिक्षा अधिकारी के समसामयिकी का जो डिस्कशन कर रहे हैं उसका डिस्कस करने जा रहे हैं हम Part-10। 9 पार्ट पहले हम डिस्कस कर चुके हैं और इस 9 पार्ट के अंतर्गत हमने 180 क्वेश्चन का डिस्कशन किया है। आज भी हम 20 प्रश्न डिस्कस करेंगे। ये जो प्रश्न है काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और ये किसी भी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है। आगामी कोई भी परीक्षा आप दे रहे हैं तो इसको देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं इस करंट अफेयर की क्लास को, लेकिन उसके पहले एक सूचना आपके लिए है कि बीओ का फुल कोर्स जो कि 16 तारीख से स्टार्ट हो रहा है और या टेस्ट सीरीज जो कि 17 तारीख से स्टार्ट हो रही है, अगर आपको ये चाहिए तो इसके लिए आप वेबसाइट पे सीधा विजिट कर सकते हैं। अपनी जो वेबसाइट है WWW.UPPSCTARGET.COM, उस पर विजिट करके आप इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं या फिर आप हमें मैसेज कर सकते हैं। जो भी कोर्स आपको चाहिए व्हाट्सएप कीजिए, उसका डिटेल आपको मिल जाएगा। मैं OM PANDEY, आपका गाइड, आपका दोस्त। चलिए शुरू करते हैं इस क्लास को और लेते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन अटलांटिक महासागर पार करने वाली विश्व की पहली महिला बनी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये है आरोही पंडित। डी ऑप्शन इसका करेक्ट है। आरोही पंडित ने अटलांटिक महासागर के ऊपर लाइट स्पोर्ट एयरक्राफ्ट LSA इसको बोलते हैं, इसकी सहायता से अकेले उड़ान भरी है और ऐसा करने वाली ये विश्व की पहली महिला पायलट बन गई हैं। 7 महीने के प्रशिक्षण के बाद उन्होंने ये कारनामा कर दिखाया। 3000 किलोमीटर की दूरी उन्होंने तय की। बहुत ही बड़ा कारनामा इन्होंने कर दिखाया है। अगला प्रश्न, समलैंगिक विवाह को मंजूरी देने वाला एशिया का पहला देश कौन सा है? तो एशिया का पहला देश बना है ताइवान, जिसने समलैंगिक विवाह को मंजूरी दे दी है। ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। मई 2019 में कानूनी मान्यता समलैंगिक विवाह को ताइवान ने दी है और ऐसा करने वाला एशिया का पहला देश बना है। लेकिन वैसे देखा जाए तो विश्व स्तर पर सबसे पहले किसने, किस देश ने दिया था, अगर आपसे ये पूछा जाए तो ये नीदरलैंड ने 2001 में ही समलैंगिक विवाह को मंजूरी दे दी थी, कानूनी मान्यता दे दी थी। इसके अलावा Spain, Belgium, Canada, Africa, Norway, America, Australia, वहां पर भी इसको मान्यता प्राप्त है। भारत में ऐसा नहीं है। अगर आप ऐसा कुछ सोच रहे हैं भारत के बारे में तो सजग हो जाइए। अगला प्रश्न, भारतीय फुटबॉल टीम के नए कोच के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो भारतीय फुटबॉल टीम के नए जो कोच बने हैं वो बने हैं इगोर स्टिमैक। इगोर स्टिमैक ये क्रोएशिया के हैं और क्रोएशिया के ये भारतीय फुटबॉल की टीम के मुख्य कोच नियुक्त हुए हैं और ये 2 साल तक भारत की टीम के रहेंगे। मई 2019 में इनकी नियुक्ति की गई है और ये 2 साल अगर इसमें हम जोड़ दें तो मई 2021 तक इनके साथ करार किया गया है, अनुबंध किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी मैच रेफरी पैनल में शामिल होने वाली पहली महिला कौन है? अभी तक कोई महिला नहीं थी रेफरी पैनल में, तो आईसीसी मैच रेफरी पैनल में शामिल होने वाली पहली जो महिला है वो है जीएस लक्ष्मी। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी आईसीसी ने मई 2019 में जीएस लक्ष्मी को आईसीसी मैच रेफरी के अंतर्राष्ट्रीय पैनल में शामिल किया है। पहली महिला बन गई हैं ऐसे पैनल में शामिल होने वाली। अंग्रेजी जिनका मीडियम है, अंग्रेजी में क्वेश्चन नीचे देख सकते हैं। ये देखिए इंग्लिश और हिंदी दोनों ऊपर नीचे आते रहते हैं। ये जो हम करंट अफेयर का डिस्कशन कर रहे हैं, पूरे साल का करंट अफेयर इसमें हम कवर कर रहे हैं। अगला प्रश्न है, त्रिशूर पूरम उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो त्रिशूर पूरम उत्सव जो है, ये देखिए त्रिशूर पूरम उत्सव मनाया जाता है केरल में। और केरल में जो ये उत्सव मनाया जाता है, इसमें क्या किया जाता है, क्या महत्व है इसका? वहां पे वडक्कुमनाथन मंदिर है, है ना, और इस, इसमें क्या है, गजराज को वहां पे जो गजराज है उसको एक वाहन से लाया जाता है, तेली कुत्तिकाऊ रामचंद्रन नामक गजराज है उसको लाया जाता है। और गजराज को प्रतीकात्मक रूप से मंदिर के दक्षिणी प्रवेश द्वार जो है उसको धक्का देने को कहा जाता है, और वो प्रतीकात्मक रूप से धक्का देता है, और धक्का देने के बाद में ये क्या होता है, मंदिर ओपन हो जाता है। 36 घंटों तक ये लगातार उत्सव चलता रहता है। कौन सा उत्सव? त्रिशूर पूरम उत्सव। तो याद रखिएगा कि ये केरल में है, इतना इंपॉर्टेंट है इसके बारे में। बाकी अगर पूछा जाएगा तो आप कर लेंगे, इतनी कहानी काफी है। आईपीएल 2019 का खिताब किस टीम ने जीता? ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये जो टीम है वह है मुंबई इंडियंस। मुंबई इंडियंस ने ये जो जीता है, किसको हरा कर जीता है? चेन्नई सुपर किंग को हराकर ये खिताब जीता है मुंबई इंडियन ने। एक रन से केवल हराया था और मुंबई इंडियन ने ये चौथी बार जीता है। इसके पहले तीन बार जीत चुकी थी और अब की बार की जीत को मिलाकर चौथी बार इसने जीता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो स्टेटमेंट आपके सामने हैं। 11 मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है, पहला प्रश्न, पहला स्टेटमेंट इस प्रश्न का। और दूसरा है राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस की शुरुआत 1972 में हुई थी। अब ये दोनों स्टेटमेंट सही है, एक सही है, पहला तो सही है, दूसरा गलत है। केवल एक इसका सही उत्तर है। और जो ये टेक्नोलॉजी डे है, इसकी स्टार्टिंग जो हुई थी वो उन्नीस सौ अट्ठानबे में हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ अट्ठानबे में, 1998 में हुई थी। 11 मई के दिन ये उन्नीस सौ अट्ठानबे में अटल बिहारी वाजपेयी जी के कार्यकाल में पोखरण राजस्थान में यह है परमाणु परीक्षण हुआ था, सेकंड वाला, सेकंड वाला जो परमाणु परीक्षण, सफल परमाणु परीक्षण था, तो उसी की याद में यह मनाया जाता है। तभी से इसकी शुरुआत हुई थी, उन्नीस सौ बहत्तर में नहीं हुई थी, इसीलिए दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। संयुक्त राष्ट्र ने निम्नलिखित में से किस भारतीय को सतत विकास लक्ष्य एसडीजी की प्राप्ति हेतु अपना विशेष दूत बनाया है? तो इसमें ये सही उत्तर है दिया मिर्जा, ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। संयुक्त राष्ट्र महासचिव कौन है? एंटोनियो गुटेरेस हैं। और इन्होंने दिया मर्जी मिर्जा। और वहां के एक अली बाबा की, अली बाबा कंपनी है ना, तो अली बाबा के जो प्रमुख हैं, अली बाबा के प्रमुख कौन है, ये भी एक बार प्रश्न पूछा गया है, यह है जैक मा। तो जैक मा और इनको दो लोगों को विशेष दूत बनाया है संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास एसडीजी की प्राप्ति के लिए। अगला प्रश्न, हाल ही में किस देश की संसद ने फेक न्यूज से निपटने हेतु विधेयक पास किया? तो ये विधेयक पास करने वाली जो संसद है वो है कौन? सिंगापुर। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। अंग्रेजी में ये प्रश्न देखेंगे तो which country parliament recently passed a bill to deal with fake news. तो फेक न्यूज के लिए यहाँ पे ये पास करना पड़ा है बिल। वहां पे जैसे ऑनलाइन मीडिया जो आजकल है, यहाँ पे भी समस्या है, ऐसा नहीं है कि केवल सिंगापुर की समस्या है। ऑनलाइन मीडिया में कई बार आप देखते हैं कई लोगों को तो मार दिया जाता है, बता देंगे कि उनकी डेथ हो गई और पूरा देश शोक मनाने लगता है। घंटे भर बाद पता चलता है नहीं वो बिल्कुल जिंदा है, वो शूटिंग कर रहे हैं। तो ऐसी अमिताभ बच्चन जी की मरने की खबर, लता मंगेशकर जी की मरने की खबर ऐसे फैलती रहती। तो ये फेक न्यूज पे थोड़ा सा लगाम लगना चाहिए, तो सिंगापुर ने ऐसा किया है। अगला प्रश्न, अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने 8 मई 2019 को एक कार्यकारी आदेश जारी कर किस देश की धातुओं पर प्रतिबंध लगाए जाने की घोषणा की है? तो ईरान पर इन्होंने प्रतिबंध लगाया था, डी ऑप्शन है। और इस समय तो स्थितियां बहुत ही खराब हो गई थी और देखिए कभी-कभी नुकसान बहुत ज़्यादा हो जाता है। अभी 176 लोगों की जान चली गई है ना, करंट अफेयर में हमने डिस्कस किया है। किस देश का ये विमान था, किस देश का ये विमान था जो कि ईरान ने गलती से इस पे मिसाइल दाग दी और ये विमान गिर गया और 176 लोग समाप्त हो गए, बिल्कुल जल के राख हो गए, कुछ पता ही नहीं है। ऐसा होता है जब विमान दुर्घटनाएं होती हैं तो उनका कुछ अता पता नहीं रह जाता है। तो कौन सा देश था जरा बताइएगा कमेंट करके। चलिए अगला प्रश्न हम डिस्कस करते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो स्टेटमेंट हैं। भारत को पुनः अंतर सरकारी मंच आर्कटिक परिषद का पर्यवेक्षक चुना गया है। आर्कटिक परिषद की स्थापना उन्नीस सौ छियानबे में हुई थी। तो पहला और दूसरा दोनों स्टेटमेंट ये सही हैं। जो आर्कटिक परिषद है इसका भारत पर्यवेक्षक है, तो ये दोनों स्टेटमेंट सही हैं। सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अंग्रेजी में भी ये क्वेश्चन आप देख लीजिए, आर्कटिक काउंसिल बोलते हैं। तो ग्यारहवीं आर्कटिक परिषद की मंत्री स्तरीय बैठक जो हुई थी वो रोवानिएमी में हुई थी। रोवानिएमी कहाँ है? यह है फिनलैंड में। फिनलैंड में यह है रोवानिएमी, वहीं पे बैठक हुई थी। और वहीं पर फिनलैंड तो अध्यक्ष था, अध्यक्ष 2019 तक ये था, उसी समय हुई थी। और इस बैठक में आइसलैंड दो वर्षों के लिए आगे अध्यक्ष बना है। तो फिनलैंड पहले था और आइसलैंड फिर अध्यक्ष बना और भारत को पर्यवेक्षक राज्य का दर्जा दिया गया है। आर्कटिक परिषद सतत विकास और पर्यावरण संरक्षण जैसे मुद्दों को लेकर आर्कटिक क्षेत्र में स्वदेशी समुदायों और अन्य निवासियों के बीच में सहयोग, समन्वय और बातचीत को बढ़ावा देती है। ये इसका मुख्य कार्य है और इसकी बैठकें होती रहती हैं। और इस बैठक में भारत को पर्यवेक्षक चुना गया। भारत स्वीडन के किरुना मंत्रिस्तरीय बैठक के दौरान 2013 में पर्यवेक्षक का दर्जा प्राप्त पहले कर चुका है, तो पहले भी ये रह चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व अस्थमा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है, किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है मई महीने के पहले मंगलवार को। ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। विश्व अस्थमा दिवस मई महीने में जो पहला फर्स्ट मंगलवार पड़ेगा तो फर्स्ट मंगलवार को ये मनाया जाएगा, ध्यान रखिएगा। यानी कि कोई वैसी तिथि नियत नहीं है, लेकिन अगर मई महीने में पहला मंगलवार जिस तिथि को पड़ेगा तो उसी को मनाया जाएगा। इस बार 2019 में 2019 में ये 7 मई को पड़ा था, 7 मई 2019 को मनाया गया था। अब जरा बताइए 2020 में क्या पड़ेगा? रीजनिंग का प्रश्न है। 2020 में क्या पड़ेगा? तो 2020 में ये क्या पड़ेगा? 8 मई तो पड़ेगा नहीं, क्योंकि लीप ईयर है, तो लीप ईयर होने के कारण एक दिन और बढ़ जाएगा, तो 9 मई को पड़ेगा। क्या मैं सही हूं? अगर मैं गलत हूं तो आप सही बताइएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, और इसकी थीम क्या थी 2019 में जो ये मनाया गया, इसकी थीम भी अगर आपसे पूछी जाए तो इसकी थीम थी stop for asthma, stop for asthma इसकी थीम थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो स्टेटमेंट आपके सामने हैं। भारतीय नौसेना ने भारत के महत्वपूर्ण मिसाइल विध्वंसक आईएनएस रंजीत को सेवा मुक्त करने की हाल में घोषणा की, तो ये सही है। और आईएनएस रंजीत कसिन वर्ग के 5 विध्वंसकों में से थर्ड था और इसका निर्माण सोवियत संघ ने किया था। अब बताइए कि ये दूसरा भी सही है? तो पहला बिल्कुल सही है और दूसरा भी बिल्कुल सही है, सोवियत संघ द्वारा निर्मित था। तीसरा था ये कशिन वर्ग जो हमारे यहाँ है विध्वंसकों का, उसमें ये तीसरा था। दोनों के दोनों स्टेटमेंट ये सही हैं। और 36 साल इसने सेवा दी है। कितनी सेवा दी है? 36 साल। 36 साल के बाद में ये रिटायर हो रहा है। जैसे लोग सर्विस करते हैं रिटायर हो जाते हैं, ऐसे ये भी रिटायर हो रहा है, ठीक है। और अंग्रेजी में ये प्रश्न आप देखेंगे तो देख लीजिए, इंडियन नेवी ने ये इसको आईएनएस रंजीत ही बोलेंगे और आप देख लीजिए, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। सिपरी की ताजा रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2018 में सर्वाधिक सैन्य खर्च करने वाला देश कौन बना? तो सर्वाधिक सैन्य खर्च अगर बात की जाए तो वो अमेरिका ने किया है। बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। और अमेरिका के बाद में अगर बारी आती है तो किसकी है? वो चीन की है। और चीन के बाद में बारी आती है सऊदी अरेबिया की, ये टोटल खर्च है। और फोर्थ स्थान पर इंडिया की बारी आती है। तो भारत का स्थान क्या है? फोर्थ। चौथा देश है विश्व स्तर पर सैन्य खर्च करने वाला Bharat. Stockholm International Peace Research Institute, ये सिपरी का फुल फॉर्म है। अगला प्रश्न है, जलवायु आपातकाल घोषित करने वाला दुनिया का पहला देश कौन है? तो जलवायु आपातकाल घोषित करने वाला दुनिया का पहला देश अगर आपसे पूछा जाए तो वो कौन है? ब्रिटेन। ये वही ब्रिटेन जो यूरोपियन यूनियन से बाहर हो गया है। ब्रेग्जिट समझौता हुआ है ना, तो ब्रेग्जिट के तहत ये बाहर हो गया है। और अभी कब, कल परसों में ही घोषणा हुई है इसकी, मतलब मंत्रिमंडल ने मंजूरी इसको बाहर होने की दी है और यूरोपियन यूनियन से बाहर होने वाला ब्रिटेन पहला राष्ट्र बना है। तो ध्यान रखिएगा, ये सब फैक्ट जो हम लोग एक्स्ट्रा डिस्कस करते हैं ये ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं कई बार, समझ रहे हैं। और आयरलैंड जो है जलवायु आपातकाल की घोषणा करने वाला दूसरा देश बन गया है। तो पहला तो ब्रिटेन था और ब्रिटेन के बाद में दूसरा देश हो गया है आयरलैंड, जिसने इससे जलवायु आपातकाल की घोषणा की है। अगला प्रश्न है, वाजिरा लॉन्गकॉर्न कौन है? तो वाजिरा लॉन्गकॉर्न जो है ये थाईलैंड के राजा हैं। ए ऑप्शन इसका सही है। और ये राजदसम की उपाधि इनको दी गई है, राम दसम, राम दसम की उपाधि इनको दी गई है। राजतिलक समारोह जो इनका हुआ था ये मई 2019 में हुआ था और देश का आधिकारिक राजा इनको उसमें घोषित किया गया। 70 साल में ये पहला मौका था जब थाईलैंड के लोगों ने राजा का राज्याभिषेक लाइव टीवी पर देखा, इसके पहले ऐसा नहीं था। अब टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, हर जगह बढ़ रही है, तो देखा गया इनको। अगला प्रश्न 17 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो स्टेटमेंट हैं। हर वर्ष 3 मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है, क्या ये बात सही है? तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस 3 मई को मनाया जाता है, ये बिल्कुल सही है। और विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस 2019 का जो विषय था media for democracy, media for democracy याद रखिएगा, ये भी सही है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। पूरी दुनिया में ये मनाया जाता है, ध्यान रखिएगा। कोई बात ये नहीं है कि केवल भारत स्तर पर राष्ट्रीय नहीं, ये अंतर्राष्ट्रीय है। और प्रेस की आज़ादी को सम्मान देने के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा ने इसकी घोषणा की थी कि 3 मई को ये मनाया जाएगा। विश्व प्रेस दिवस के रूप में भी इसको जाना जाता है, विश्व स्वतंत्र प्रेस स्वतंत्रता दिवस या विश्व प्रेस दिवस भी, अगर स्वतंत्रता हटा भी दिया जाए तब भी यही चीज आपसे पूछी जा रही है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। World press freedom day. Next question, निम्नलिखित में से किस भारतीय को फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया? तो ये है A S Kiran Kumar. A S Kiran Kumar कौन है आप जानते हैं? इसरो के पूर्व चेयरमैन रह चुके हैं। इसरो यानी भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन जो है उसके पहले ये चेयरमैन थे और फ्रांस ने इनको अपना जो सर्वोच्च सम्मान है Chevalier de l'Ordre National de la Legion d'Honneur, उससे सम्मानित किया है। अगला प्रश्न, 1 मई 2019 को संयुक्त राष्ट्र ने किस पाकिस्तानी अंतर्राष्ट्रीय किस पाकिस्तानी को अंतर्राष्ट्रीय आतंकी घोषित किया? किस पाकिस्तानी को अंतर्राष्ट्रीय आतंकी घोषित किया संयुक्त राष्ट्र ने? तो यह है मसूद अजहर। मसूद अजहर को इसने घोषित किया है 1 मई 2019 को। लंबे समय से मसूद अजहर को अंतर्राष्ट्रीय आतंकी घोषित करने की मांग भारत कर रहा था और भारत की मांग पर ये संयुक्त राष्ट्र ने इसको घोषित कर दिया है।
संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की जो प्रतिबंध समिति है उसके द्वारा उसे ब्लैकलिस्ट में डालने का जो प्रस्ताव था उस पर चीन ने रोक लगा दी थी। तो चीन ने जब अपनी रोक हटा ली उसके बाद में ये संभव हो पाया है। मसूद अजहर को वैश्विक आतंकवादी जो घोषित करने की बात है ये पिछले 10 साल से चल रही थी और 4 बार इसमें कोशिश हो चुकी थी, लेकिन कुछ ना कुछ चीन अड़ंगा लगा देता था जिससे ये नहीं हो पाती थी। चलिए अगला प्रश्न है और अंतिम प्रश्न है। जापान के सम्राट अकिहितो ने पारंपरिक रीति रिवाज से राजगद्दी छोड़ दी। पहला स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है। जो सम्राट अकिहितो थे इन्होंने गद्दी छोड़ दी और क्राउन प्रिंस नारुहितो इन्होंने उसकी जगह ले ली और वह जापान के एक सौ छब्बीसवें सम्राट बन गए, एक सौ छब्बीसवें सम्राट। तो दोनों की दोनों बातें सही हैं, सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। अभी तक अकिहितो थे, उन्होंने गद्दी छोड़ी और उनके बेटे हैं क्राउन प्रिंस नारुहितो। आकुहितो का बेटा है नारुहितो, तो आकिहितो की जगह ये हो जाएंगे। पारंपरिक रीति रिवाज से इनकी ताजपोशी की गई है ना। 200 साल में पहली बार ऐसा हुआ है जब दुनिया के सामने पुराने शाही परिवार में कोई सेवानिवृत्त हुआ है, नहीं तो अभी तक सेवानिवृत्त होता ही नहीं था, ठीक है ना। और आकुहितो ने अपनी इच्छा से राजगद्दी छोड़ी है, ये भी जान लीजिए, कोई दबाव नहीं था, अपनी इच्छा से राजगद्दी छोड़ दी है। तो ये करंट अफेयर की क्लास आपको कैसी लग रही है? अगर अच्छी लग रही है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और शेयर करें उन दोस्तों तक जिनका एग्जाम अभी आगामी कोई आने वाला है। कई जगह इसको शेयर करें। जितने ज़्यादा लाइक आते हैं, जितने ज़्यादा कमेंट आते हैं, जितना आप रुचि दिखाते हैं, जितने व्यू आते हैं, उतना हमारा हौसला बढ़ता है, जिससे कि हम काम कर पाते हैं। अगर आपको कोर्स में दिलचस्पी है तो फिर से मैं सूचना दे रहा हूँ, बीओ की तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो आपके लिए एक अच्छा मटेरियल, अच्छी टेस्ट सीरीज, ये सारी चीज़ें अगर आप चाहते हैं तो आप WWW.UPPSCTARGET.COM को विजिट करें। यहाँ पे देखिए वेबसाइट का यह एड्रेस दिया हुआ है WWW.UPPSCTARGET.COM, या हमको 6307281212 पर BEO full course या beo test series लिखकर व्हाट्सएप करें, यहाँ से सूचना भेज दी जाएगी। Thank you, thank you very much, all the best.